क्या आप IPO में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, लेकिन आपको नहीं पता कि IPO क्या होता है और कोई कंपनी अपना IPO क्यों लॉन्च करती है? तो आज की वीडियो में हम जानेंगे IPO क्या होता है और इसका पर्पस क्या है। नमस्कार दोस्तों, मैं akhilesh कुमार आज की वीडियो में आपका स्वागत करता हूं और आज हम जानने वाले हैं कि IPO क्या होता है और इसका पर्पस क्या है। दोस्तों, अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आपसे कोई वीडियो मिस ना हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, IPO का मतलब होता है Initial Public Offering, जिसमें कोई भी कंपनी अपने बिजनेस की कॉमन इक्विटी यानी कॉमन शेयर पब्लिक के लिए जारी करती है। इसे हम IPO कहते हैं, जहां पे कंपनी पब्लिक से फंड रेज करके अपने बिजनेस को वर्ल्ड वाइड ग्रो करती है और उसे आसानी से चलाती है। चलिए इसे एग्जाम्पल से समझते हैं। सपोज आप खिलौनों का बिजनेस करना चाहते हैं और अपने शहर में एक स्टोर खोलना चाहते हैं, जिसके लिए आपको पैसों की ज़रूरत होगी। तो स्टोर खोलने के लिए आप अपने पॉकेट से पैसे डालेंगे या, या अपने मम्मी पापा से मांगेंगे या अपने फैमिली मेम्बर्स या फ्रेंड से पैसे लेके स्टोर खोलेंगे। और कुछ समय के बाद आपका स्टोर अच्छा चलने लगता है और आप अपने खिलौने के बिजनेस को और आगे बढ़ाना चाहते हैं और पांच नए स्टोर खोलना चाहते हैं, उसके लिए पैसों की ज़रूरत होगी और वो आपके पास नहीं है। ऐसे में आपकी मदद एंजल इन्वेस्टर करते हैं। वो आपको पांच नए स्टोर खोलने के लिए पैसा देते हैं और आपके बिजनेस में कुछ शेयर होल्डर बन जाते हैं और फिर उनसे पैसे लेके आप पांच नए स्टोर और खोल देते हैं और कुछ समय बाद ही आपके सारे स्टोर अच्छे चलने लगते हैं। और अब आप चाहते हैं कि पचास नए स्टोर आपकी पूरी सिटी के अंदर खुले, तो इनके लिए आपको और पैसे की ज़रूरत है। तो ऐसे में आपकी मदद वीसी करते हैं। ये वीसी होते हैं वेंचर कैपिटलिस्ट, जो आपको पचास नए स्टोर खोलने के लिए पैसा देते हैं और आपके बिजनेस में शेयर होल्डर बन जाते हैं और आप उनसे पैसा लेके पचास नए स्टोर खोल देते हैं पूरे शहर में और फिर आप फिर आप अपने बिजनेस को अच्छी तरह से चलाने लगते हैं। और बाद में एक दो साल के बाद आपके सारे स्टोर अच्छे से ग्रो करने लगते हैं और अब आप चाहते हैं कि आपके खिलौने के स्टोर पूरी इंडिया के अंदर और पूरे वर्ल्ड में खुलें। इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा पैसों की ज़रूरत पड़ती है। तो ऐसे में ना तो आपको ये, ये पैसा वीसी दे सकता है, ना ही एंजल इन्वेस्टर दे सकते हैं। तो इसके लिए आप पब्लिक के पास जाते हैं और उनसे पैसा लेते हैं और बदले में अपने बिजनेस की कुछ इक्विटी दे देते हैं और इस पूरे प्रोसेस को ही हम IPO कहते हैं। चलिए जान लेते हैं किसी भी कंपनी को IPO लॉन्च करने से पहले क्या-क्या करना पड़ता है। सबसे पहले कंपनी को शेयर बाजार में लिस्ट होना पड़ता है और इंडिया के अंदर ऐसी दो जगह हैं, पहला बीएसई बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज, दूसरा एनएसई नेशनल स्टॉक एक्सचेंज। और इन दोनों में लिस्ट होने के लिए कंपनी को सेबी की रूल्स एंड रेगुलेशन फॉलो करने पड़ते हैं। इसके लिए कंपनी अपनी डीआरएचपी रिपोर्ट सेबी के पास सबमिट करती है, जिसमें कंपनी की पूरी डिटेल होती है कि कंपनी कितने प्रॉफिट में चल रही है, कितने उसके पास एसेट हैं, कितना लोन है, यानी इट इसे आप जनरल भाषा में कहें तो कंपनी की पूरी जन्म कुंडली डीआरएचपी में होती है। और डीआरएचपी बनाने और बाकी सब प्रोसेस को पूरा करने के लिए कंपनी सबसे पहले एक इन्वेस्टमेंट बैंक को हायर करती है, जिसे हम मर्चेंट बैंक भी कहते हैं। और ये मर्चेंट बैंक पूरा IPO का काम देखता है, जिसमें आ जाता है अंडरराइटिंग, जैसे गवर्नमेंट के rule, rule and regulation follow करना, सेबी की जो भी रिक्वायरमेंट है वो सारी फुलफिल करना, पेपर से लेके पेपर से लेके सब कुछ यही मर्चेंट बैंक करता है। और सेकंड, कंपनी की वैल्यूएशन करना कि कंपनी की राइट वैल्यू क्या है, उसका शेयर प्राइस कितना होना चाहिए। इसे वो दो तरीके से कर सकते हैं, एक तो फिक्स प्राइस और दूसरा होता है बुक बिल्डिंग प्राइस। और सेबी book building प्राइस को प्रीफर करती है, जिसमें बोली से प्राइस को फिक्स किया जाता है। Suppose company book building price में अपने शेयर प्राइस का प्राइस दो सौ रुपए से लेकर ढाई सौ रुपए के बीच में रखती है और सबको कहती है कि इसके अंदर आप बिड करिए, यानी अपनी बोली लगाइए। अगर आप दो सौ रुपए से नीचे बिडिंग करते हैं तो आपको शेयर अलॉटेड नहीं होगा और आप ढाई सौ रुपए से ऊपर नहीं बिड कर सकते। और जिस अमाउंट पे ज्यादा बिडिंग होगी, जैसे दस परसेंट लोग दो सौ चालीस रुपए बिड करते हैं और तीस परसेंट लोग दो सौ पैंतीस रुपए पे बिड करते हैं और पचास परसेंट लोग दो सौ तीस रुपये पे बिड करते हैं और बाकी बचे दस परसेंट दो सौ रुपये पे बिड लगाते हैं। तो इसमें से आप देख सकते हैं कि अगर कंपनी दो सौ तीस रुपये का प्राइस फिक्स करती है तो पचास परसेंट लोग और बाकी ऊपर के दस परसेंट और तीस परसेंट आराम से इस प्राइस पे शेयर खरीद सकते हैं। तो इस तरीके से शेयर प्राइस चूज किया जाता है बुक बिल्डिंग के द्वारा। और दोस्तों, मर्चेंट बैंक इसका डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क भी देखता है। वो बड़े-बड़े क्यू आई बीज, जिसे हम कहते हैं क्वालिफाइड इंस्टीट्यूट बायर्स को भी अप्रोच करता है। और दूसरे नंबर पे आते हैं नॉन इंस्टीट्यूट बायर्स और तीसरे नंबर पे आते हैं हमारे रिटेल इन्वेस्टर। अब जान लेते हैं इन तीनों को कितना कितना कोटा मिलता है। अगर हम क्यू आई बी एस की बात करें तो इसे पचास परसेंट का कोटा मिलता है IPO के अंदर। अगर नॉन इंस्टीट्यूट बायर्स की बात करें तो इन्हें पंद्रह परसेंट का कोटा मिलता है और रिटेल इन्वेस्टर को मिलता है पैंतीस परसेंट का कोटा। और इसी तरह IPO के शेयर इन तीनों में allotment किए जाते हैं। दोस्तों, यहाँ पे नोट करने वाली बात यह है कि IPO के अंदर आप एक शेयर नहीं खरीद सकते हैं। इसमें कंपनी एक लॉट बनाती है, जिस लॉट में दस शेयर भी हो सकते हैं, पंद्रह शेयर भी हो सकते हैं। तो आपको एक शेयर प्राइस के हिसाब से पूरा लॉट खरीदना होगा। सपोज कंपनी दस शेयर का लॉट बनाती है और एक शेयर का प्राइस दो सौ रुपये है, को पूरा लॉट दो हज़ार में ही खरीदना होगा। ना तो आप इसे पच्चीस सौ में खरीद सकते हैं, ना ही इसे पंद्रह सौ में खरीद सकते हैं। और एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, जो रिटेल इन्वेस्टर होते हैं वो सिर्फ दो लाख के अंदर ही IPO में इन्वेस्ट कर सकते हैं। जो दो लाख से ऊपर इन्वेस्ट करते हैं वो नॉन इंस्टीट्यूट बायर्स कहलाते हैं और, और उनके ऊपर क्यू आई बी जो क्वालिफाइड इंस्टीट्यूट बायर्स होते हैं। दोस्तों, यहाँ पे हमने जाना कि मर्चेंट बैंक IPO कैसे लॉन्च करता है और क्या-क्या प्रोसेस करता है। और इसके बाद एक पर्टिकुलर डेट को बिड ओपन कर दी जाती है और ये बिड तीन से पाँच दिन तक खुली रहती है। जब बिड क्लोज हो जाती है उसके बाद within a three days company stock market में लिस्ट हो जाती है। फ्रेंड्स, यहाँ पे आपने जाना है कि मर्चेंट बैंक कितना इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी कंपनी के IPO को मार्केट में लिस्ट होने तक। इसमें वो देखता है कंपनी की वैल्यूएशन, कंपनी के सारे कंप्लायंसेस देखता है और डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क को भी अच्छी तरह से हैंडल करता है, जिसके लिए वो पूरे IPO पर सात से आठ परसेंट चार्ज करता है। I hope दोस्तों आपकी वीडियो पसंद आई होगी, तो लाइक करें, शेयर करें। अगर चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। अगर चैनल और वीडियो की रिगार्डिंग आपके मन में कोई सुझाव हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक सीखते रहिए, आगे बढ़ते रहिए और मुस्कुराते रहिए।